namasCAR दोस्तों, तो आप सबके लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। ये गुड न्यूज़ जो फॉर्च्यूनर लवर है सिर्फ उनके लिए होने वाली है। तो भाई टोयोटा अपनी एक और फॉर्च्यूनर को ग्लोबल मार्केट में जल्दी लेकर आने वाला है, जो कि fortuner leader के नाम से आएगी।
तो अगर हम
मुझे पता है अब आप सब ये सोच रहे होंगे कि फॉर्च्यूनर अब और महंगी होने वाली है।
थ्री लाख
तो भाई जैसा कि हम जानते हैं कि सारी कंपनियों के car price day by day आसमान छू रहे हैं, स्पेशली टोयोटा के, क्योंकि टोयोटा की रिलायबिलिटी और उसकी लो मेंटेनेंस कॉस्ट को अभी तक कोई भी कार कंपनी बीट नहीं कर पाई है। और आप जानते ही हैं मार्केट में फॉर्च्यूनर का कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं बचा है और जिसका फायदा टोयोटा ने बहुत अच्छी मोनोपोली करके उठाया है।
डाउन साइड
अब आप बोलेंगे कि इसके अंदर नई बात क्या है, तो दोस्तों नई बात ये है कि जहां नॉर्मल फॉर्च्यूनर का प्राइस 35 लाख एक्स शोरूम से स्टार्ट होकर 41 लाख एक्स शोरूम तक जाता है और fortuner leader 42 lakh ex showroom से स्टार्ट होकर 46 लाख एक्स शोरूम तक जाती है, जो कि ऑन रोड अप्रॉक्स 55 लाख की पड़ जाती है। वहीं fortuner leader हमें बस 29 लाख 85,000 एक्स शोरूम पर मिलने वाली है। तो चलिए देखते हैं ये बाकी फॉर्च्यूनर से इतनी सस्ती कैसे है और ये भी देखेंगे कि फॉर्च्यूनर लेजेंडर और इसके एक्सटीरियर और इंटीरियर में क्या-क्या डिफरेंस होने वाला है, जिसकी वजह से ये इतने कम प्राइस पर आने वाली है। इसका ओवरऑल बॉडी का लुक सेम फॉर्च्यूनर लेजेंडर जैसा दिखने वाला है। एक्सटीरियर में चेंजेस की बात करें तो इसकी हेडलाइट नॉर्मल फॉर्च्यूनर जैसी दी हुई है। इसमें हम ब्लैक टॉक या डुअल कलर नहीं मिलने वाला है जैसा कि लेजेंडर में दिया हुआ है। नॉन टच टेल गेट का ऑप्शन भी इसमें नहीं मिलने वाला और इसके अलावा ओवरऑल एक्सटीरियर में कोई चेंज नहीं है। इंटीरियर में हमें बस ब्लैक कलर का इंटीरियर ही मिलने वाला है। इसके अलावा अंदर से भी इंटीरियर में एज it is सब सेम रहेगा। इसमें हमें 2.4 जीडी इंजन मिलने वाला है। तो आप समझ ही गए होंगे इसका प्राइस इतना कम क्यों होने वाला है, क्योंकि इसका इंजन छोटा दिया गया है। ये इंजन 150 एचपी की पावर देगा और 400 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा। और फॉर्च्यूनर लेजेंडर की बात करें तो इसमें हमें 2.8 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 200 एचपी की पावर देता है और 500 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। तो जो लोग ये सोचकर परेशान हो रहे हैं कि दिन पर दिन फॉर्च्यूनर के रेट बढ़ते जा रहे हैं और उनका फॉर्च्यूनर लेने का सपना टूटता जा रहा है, वो कुछ टाइम को और वेट कर ले, क्योंकि ये कार आपके बजट में आने वाली है। ये मत सोचना कि इसकी पावर कम होगी या फिर इसकी ड्राइव क्वालिटी में फ़र्क आएगा। तो भाई ये सेम इंजन इनोवा में आता है और आपको पता ही है इनोवा काफ़ी पावरफुल कार है। बहुत जल्द ये कार थाईलैंड में लॉन्च होने वाली है और जो कार थाईलैंड में लॉन्च हो जाती है उसमें से ज़्यादातर कार इंडिया में भी लॉन्च होने के चांसेस रहते हैं। और जैसा कि हम जानते ही हैं कि इंडिया में फॉर्च्यूनर लवर्स की कोई कमी नहीं है, क्योंकि ये कार सीधा लोगों के दिल में उतरती है, इसलिए आज भी लोग इसकी मुँह मांगी कीमत दे रहे हैं। तो देखते हैं कि कितनी जल्दी ये गाड़ी इंडिया में आती है और जैसे ही ये इंडिया में आएगी तब इसका आपको पूरा रियल रिव्यू देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।